सो दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Samsung Galaxy M thirty S के कुछ इशू एंड प्रॉब्लम के बारे में, जो कि यहाँ पे मेरे फ़ोन में बहुत ही मतलब देखने को मिल रहा है। एक इशू जो मैं आपको, आपके साथ जो है शेयर करने वाला हूँ। आप मुझे भी यहाँ पे कमेंट करके बताना कि आपके साथ भी ऐसा हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। मेरा फ़ोन है यहाँ Samsung Galaxy M thirty S, यहाँ पे देख सकते हैं। मेरे फ़ोन में ऐसा इशू आ रहा है, पता नहीं क्यों ना, क्यों नहीं, क्यों ये आ रहा है, मतलब इशू क्यों ये प्रॉब्लम हो गया है मेरे फ़ोन के अंदर। तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना, ठीक है। तो हम बात करने वाले हैं Samsung Galaxy M thirty S के जो है नेटवर्क प्रॉब्लम के बारे में कि यहाँ पे Samsung Galaxy M thirty S के अंदर जैसे मैं अपने सिम वन में मतलब यहाँ पे सिम वन और सिम टू में यहाँ पे मैं अपने जो है सिम को लगा कर रखा हूँ। देख सकते हैं सिम वन में मेरा यहाँ पे वोडाफोन वर्क कर रहा है, सिम टू में यहाँ पे एयरटेल वर्क कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं सिम वन में वोडाफोन, सिम टू में एयरटेल। तो यहाँ पे वोडाफोन यानी वी आई का नेटवर्क जो है यहाँ पे ऑटोमेटिक सा यहाँ पे जो है थ्री जी मोड पे सिलेक्ट हो जा रहा है, मतलब ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो है नेटवर्क इसका जो है, जैसे नेट जैसे अपने यहाँ पे अपना ओपन किया हूँ, देख सकते हैं नेट जैसे मेरा यहाँ पे ऑन है। तो ऑन के बाद यहाँ पे जैसे कुछ देर मतलब अपना जो है ब्राउजिंग कर रहा हूँ, जैसे कोई भी यूट्यूब वीडियो देख रहा हूँ, चाहे कुछ भी कर रहा हूँ अपने फ़ोन के अंदर, तो यहाँ पे जो है मतलब वो ऑटोमेटिक सा मतलब अपने आप जो है फोर जी के बदले यहाँ पे थ्री जी यानी एच प्लस यहाँ पे कनेक्ट हो जा रहा। तो ये क्यों हो रहा है क्यों नहीं, मतलब पता नहीं, I don't know. आप मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके कि इसका जो है सोल्यूशन क्या है। अगर आपको सोल्यूशन नहीं मिलता है फिर भी बताना कि आपके फ़ोन में ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। जैसे मैं अपने सिम टू के अंदर जो है एयरटेल और सिम वन के अंदर जो है वी आई का सिम जो है मतलब डाल रखा है, मतलब लगा रखा है। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके साथ भी ऐसा हो रहा है फिर नहीं हो रहा है। आपको मैं अगले वीडियो में आपको ज़रूर मैं कंफर्म कंफर्मेशन है कि मैं आपको बताऊंगा कि इसका जो है सॉल्व यहाँ सोल्यूशन है क्या। मैं आपको अपने जो है फ़ोन के अंदर बताऊंगा कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम क्यों हो रहा है। तो यहाँ पे इसका नेक्स्ट वीडियो में आपको सोल्यूशन इसका बताऊंगा कि यहाँ पे जो है फोर जी के बदले यहाँ पे थ्री जी एच प्लस पकड़ ले रहा है, मतलब एच प्लस कनेक्ट हो जा रहा है ऑटोमेटिक से। तो ये इसको जो है कैसे सोल्व किया जाए, तो आप मुझे बताना कि आपके फ़ोन में भी ऐसा हो रहा है फिर नहीं हो रहा है, ताकि मुझे भी पता चल सके और मैं भी यहाँ पे बाकी लोगों के साथ यहाँ मैं शेयर कर सकूँ। सो यही थी वीडियो में जानकारी। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बस तब तक के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।